भाई सवाल आसान भाषा में इतना सही है कि भाई हमारे क्या हैं hydrogen एटम है तो hydrogen एटम के अंदर में आपका एक प्रोटॉन एक प्रोटॉन है neutron है नहीं। और क्या नाम है दूसरी तरफ Helium के अंदर में दो neutron है। तो ये जब और कहते हैं कि प्रो दुनिया के अंदर में जब दुनिया बनी थी तो शुरुआत में केवल एक ही एटम था और वो था hydrogen बेसिकली एक प्रोटॉन और उसका इलेक्ट्रॉन neutron था भी नहीं।
हम्म। हम्म हम्म,
तो ये जो दुनिया के अंदर में इतने सारे फिर क्योंकि एक तरीके से आधा भार तो दुनिया के अंदर में केवल और केवल neutron की वजह से ही क्योंकि जितने प्रोटॉन उतने neutron करके हम वो निकालते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आधा और उसका उसको कह लेते हैं हम वैसे तो सो कॉल्ड नेग्लिजिबल होता है इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल है लेकिन ठीक है अब इतना नंबर होगा तो उसका भी आ ही जाएगा कुछ ना कुछ मास। खैर इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो मेरे डाउट्स हैं वो उनको बाद में लेंगे लेकिन शुरुआत करते हैं इस वाले से कि भाई ये थोड़ा सा हमें अवगत कराएँ इस पर प्रकाश डालें इस पर कि ये सारे के सारे ये neutron आ कहाँ से रहे हैं। क्या पहले तो ये जो सबसे ज़्यादा बच्चों से मुझे आंसर मिला तो क्या पहले तो ये बता देना कि ये सब जवाब सही है कि नहीं है? और फिर अपना फिर अपना डिटेल में प्लीज़ आंसर बताइएगा कि सब लोग कहते हैं कि भाई वो is equal to M C square वाला जो होता है वो एनर्जी से neutron जो है जनरेट हो जाता है कि एनर्जी से neutron आ जाता है और इसीलिए neutron हाँ तो बस ये ये जो जवाब था सबसे ज़्यादा कॉमन था तो हमने पूछा कि लगे हाथ तो पूछ लेते हैं तो फिर अब डिटेल में हम्म, हाँ।
<laughs> नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ तो वो बता दिया गलत, ठीक है, तो वो गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता कि भाई।
अब आप आराम से समय लीजिए और पूरा बताइए।
हाँ तो पहली बात तो ये वाला जो है गलत बोल दिया मैंने, बोला कि एनर्जी मास इक्विवेलेंस होता है लेकिन वहां पर एनर्जी से मास जनरेट नहीं हो रहा और neutron बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा जो पहला प्रश्न था वही गलत है कि hydrogen में neutron होता क्यों नहीं है?
हम्म,
Hydrogen में होता है।
अच्छा अच्छा अच्छा। अरे वाह वाह क्या बात है क्या बात है क्या बात है बताइए बताइए।
Hydrogen के हमारे पास ती, तीन आइसोटोप होते हैं, हमको पता है।
अच्छा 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 हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ तो बस अबंडेंस नहीं है उसका। That is a different thing.
हाँ हम्म।
जो अबंडेंस जो है, क्योंकि जो सबसे सिंपलेस्ट हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन है वो एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन।
अच्छा एक एक सेकंड के लिए बस मैं बीच में रोकना चाहूँगा।
अगर हम दे बिल्कुल बिल्कुल।
ये तीनों के तीनों आइसोटोप के नाम क्या थे?
प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम। जो पहले जो चीज है कि hydrogen में neutron क्यों नहीं होता, वो गलत है, होता है।
ठीक है। हम्म हम्म।
हम देखते नहीं है आइसोटॉप्स जो है उसके अबंडेंस जो है और उसका रीजन जो है समझ में आता है क्यों, क्योंकि जो सबसे सबसे सिंपलेस्ट जो है हमको एक कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, क्योंकि हमको पता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की नहीं हो सकती, वो प्रोटॉन प्रोटॉन की नहीं हो सकती because of repulsion.
हम्म।
तो वो सबसे सिंपलेस्ट क्या होगी, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव, जो कि hydrogen है, जिसकी वजह से हमारे पास hydrogen अबंडेंस में है। This is the first point. दूसरा जो तुमने क्वेश्चन पूछा कि Helium में क्यों होते हैं दो neutron जो है, जितने भी neutron होते हैं, अगर हम देखें तो क्योंकि जो न्यूक्लियस न्यूक्लियस में फोर्सेस होते हैं that is strong forces. बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्सेस का नेचर क्या होता है, they are very strong up to a very short distance, उसके बाद वो रिपल्शन में बदल जाते हैं।
हम्म।
तो जो neutron का काम है ना असल में जो है न्यूक्लियस में, वो है चिपका के रखना, कि वो आता ना कि दो दो बहुएं हैं घर में, भिड़ती रहती है भिड़ती रहती है, अब बीच में एक बंदा डाल दिया जो न्यूट्रल है कि भाई तू उसको थोड़ा उसको दूर रखेगा, थोड़ा उसको दूर रखेगा।
हम्म। हम्म वो ज़्यादा पिटेगा। <laughs> अच्छा।
एग्जैक्टली वो न्यूट्रल बंदा है न्यूक्लियस में neutron.
हम्म हम्म अच्छा।
<laughs> सिंस Hydrogen में एक ही प्रोटॉन है, एक ही बहू है, किससे लड़ेगी, तो छोड़ दे, कोई न्यूट्रल बनना नहीं चाहिए।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
But as we go to another one,
अरे वाह वाह, क्या बात है, क्या नया नज़रिया देखने को मिला कि वाकई में कि अगर हम ज़रूरत के अनुपात में भी देखें तो पहले तो उसकी ज़रूरत तो देखें कि उसका आम क्या था उसका।
हाँ पहले जरूरत तो देखे, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
हम्म अरे वाह वाह वाह, ये बहुत अच्छा लगा, ये बहुत बेहतरीन नज़रिया।
तो तो उसमें आता क्या है कि जैसे ही हमने दो प्रोटॉन बढ़ाए, अब भाई लड़ाई हो सकती है, तो इसको भाई न्यूट्रलाइज करने के लिए डालो उसके अंदर दो neutron.
अरे वाह वाह, क्या बात है, क्या बात।
तो ये एक बहुत बहुत मतलब एक इस तरह से सम, समझते हैं। असल में क्या है वो कहना बहुत मुश्किल है, because क्योंकि neutron हमको नहीं पता था पहले से, क्योंकि कैसे पता होगा, हम हमने जब सीखा पहले था कि ग्रेविटेशनल फोर्स हमको पता चले कि हाँ भैया अर्थ अर्थ घूम रही है और बाकी प्लैनेट्स घूम रहे हैं, लेकिन हमको पता है जो ये एटॉमिक स्केल है इनका जो मास है वो इतना कम होता है कि ग्रेविटेशनल इफेक्ट इन पे हो ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म
फिर हमने सीखा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल पता चल गया हमको।
हम्म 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 हम्म
फिर रदरफोर्ड ने बोला कि भैया बीच में एक बहुत पॉजिटिव चार्ज भी है, तो वो भी पता चल गया।
हम्म
लेकिन neutron कैसे पता चला, क्योंकि neutron को कोई चार्ज भी नहीं होता।
ओ हम्म हम्म हम्म
तो आप मतलब सोचे हम कि यार neutron का क्या हमारे पास मोटिवेशन रही होगी कि हमने प्रोब किया उसको।
हम्म
और सिमिलरली जैसे हम लोग को एक बार मिल गया प्रोटॉन मिल गया, लेकिन उसके बाद हमने क्वार्क्स भी ढूंढ लिए। क्या मोटिवेशन रही होगी कि प्रोटॉन जो है, प्रोटॉन के बाद भी हमने देखा कि उसके अंदर पॉजिटिवली मतलब नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। तो ये जब हमारे पास हाई एनर्जी फिजिक्स जब डेवलप हुई ना, तो हमने एक एक्सपेरिमेंट में देखा कि प्रोटॉन पे जब इलेक्ट्रॉन दे के मारे ना हमने, और प्रोटॉन्स पे प्रोटॉन्स दे के मारे, प्रोटॉन्स पे इलेक्ट्रॉन्स दे के मारे, तो प्रोटॉन पे जब प्रोटॉन दे के मारे तो हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं, रिपल्शन, कि भाई ये तो ऐसा कंधा रिपल करना चाहिए था, हद नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
बट हजार में से एक प्रोटॉन अट्रैक्ट कर गया।
ओ। और मात्र केवल प्रोटॉन प्रोटॉन पे,
तो भाई अट्रैक्ट प्रोटॉन प्रोटॉन पे, यानी कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है।
उसमें neutron नहीं है, वहाँ पर है ही नहीं, एग्जिस्टेंस नहीं है वहाँ पे neutron की। हम्म और इसकी वजह क्योंकि उसकी प्रोटॉन के अंदर में भी हमें एक नेगेटिव चार्ज मिला है।
या इसका वजह यानी इसका अंदर, हाँ, यानी प्रोटॉन के अंदर भी कुछ नेगेटिव चार्ज है।
अरे वाह
अगर हम बोल रहे हैं कि प्रोटॉन के अंदर एक नेगेटिव चार्ज है, तो यानी उसके अंदर दो पॉजिटिव चार्ज है, वो एक को न्यूट्रलाइज कर रहा है, तो क्योंकि घूम ही रहा है सब कुछ, तो क्या रहा होगा वो जब इंटरेक्शन हुई ना हजार में से एक की, तो उस टाइम हाँ इंड्यूस्ड डायपोल, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो ओरिएंटेशन ऐसी रही होगी कि वो नेगेटिव वाले ने थोड़ा सा अट्रैक्ट कर लिया होगा, और अब भाई ये कैसे हो सकता है।
वाह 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 वाह। तो जैसे इंड्यूस्ड डाइपोल बनता है तो उसकी ओरिएंटेशन ऐसी रही होगी। हम्म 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 क्या बात है, क्या सही।
So that was the motivation to probe further these fundamental particles, and we came to know that there are quarks and they are made up of more elementary particles which are called up and down quarks.
हम्म वाह वाह, गजब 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 गजब, बेहतरीन।
हाँ, तो ये थी छोटी सी कहानी बस।
लेकिन इसके अंदर में बात तो अभी भी ये आई नहीं ना हमारी कि जो ये तो एक तो हो गया कि हमने फ़लसफ़ा देख लिया, अब बात कर लेते हैं इसकी कि ये भाई जो दो प्रोटॉन दो neutron जो एग्जिस्ट कर रहे हैं Helium में, हम के जब कहते हैं कि hydrogen, अब ये तो बात सच है ना कि hydrogen hydrogen फ्यूज़ करते हैं तो Helium बनता है,
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हाँ ठीक है।
ये बात तो सच है ना।
हाँ मतलब Hydrogen hydrogen प्लस बहुत सारी चीजें।
वहाँ पर अच्छा, तो अब ये अच्छा ऐसा है क्या कि hydrogen hydrogen fuse fuse करना है और बगल में से बगल में आपका neutron की आहुति भी देनी पड़ेगी तभी जाकर के ये जो है वो एक सम्मिलित होकर के Helium बनेगा, वरना नहीं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल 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 वो कोई रास्ता नहीं है, कहीं उड़ के नहीं आएँगे वो, बिल्कुल चील छोड़ के नहीं जाएगी अंदर उसमें डा
तो मतलब और इसीलिए जो अब जो हम सो कॉल्ड कहते हैं neutron स्टार्स का जो हम नाम देते हैं, तो वो neutron स्टार्स यही है क्या कि केवल और केवल एक खाली जगह में केवल neutron ही neutron भरे पड़े हैं?
हाँ। न्यूट्रॉन्स मतलब न्यूट्रल पार्टिकल्स भरे पड़े हैं, Because neutral particles के लिए एक बहुत कॉमन टर्म है neutron.
हाँ।
अब हम हाँ तो लेकिन फिर हमने स्पेसिफाई कर दिया मास, इसलिए फिर neutron हो गया और बाकी सारे अलग पार्टिकल्स हो गए।
अच्छा अच्छा अच्छा।
लेकिन क्योंकि neutron का जो मोटिवेशन था वो यही था कि समथिंग which is neutral,
हम्म।
ठीक है, तो neutron स्टार्स होते हैं बेसिकली they are
तो मतलब कि जैसे सन है तो सन के जो कोर में जब ये रिएक्शन चल रही है तो आसपास ऐसे ही पूल में न्यूट्रॉन्स घूम रहे हैं और hydrogen hydrogen मिल रहे हैं और सब बगल में neutron है, तो ये तीनों बंदे मिल करके बना रहे हैं Helium जो है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
फिर आगे के एटम भी इसी तरीके से बनते चले जाएँगे।
बनते, हाँ ऐसे ही बनते चलते हैं। बेसिकली होता क्या है कि जैसे सन की अगर हम बात करें, टेम्परेचर और प्रेशर इतना ज्यादा है, we can not even imagine, we can not reproduce those conditions in our lab. उस टेम्परेचर और उस प्रेशर पे ना इलेक्ट्रॉन, neutron, प्रोटॉन ये सब अपनी आइडेंटिटी खो के भाई ऐसे अकेले घूम रहे होते हैं। जो मिला आजा भाई तू पकड़ ले, तू तू क्या जा रहे हो यहाँ से लेके, मतलब क्या फेस ग्यारह जा रहे हो, अरे हमको भी ले लो।
हम्म। <laughs>
वहाँ पर चल रहा है ऐसा। यहाँ पर हम देखते हैं परफेक्ट एलिमेंट्स, बट अगर हम बहुत इनिशियल स्टेज में जाए अपनी यूनिवर्स की, जब यूनिवर्स बन रहा था तो क्वार्क ग्लो ग्लूअन प्लाज्मा बोलते हैं, एक क्यूजीपी स्टेट होती है कि जिसमें इतना ज्यादा टेम्परेचर था, इतना ज्यादा प्रेशर था, इतनी ज्यादा डेंसिटी थी कि सब कुछ तैर रहा था, जो बनने थे बन गए।
हम्म।
नहीं नहीं देखो अभी जैसे जैसे हमने डेवलप किया था तो हम सोचते थे कि जो एटम्स है they are fundamental, ठीक है। फिर धीरे धीरे पता चला कि नहीं नहीं एटम्स तो नहीं है, एनर्जी भी होती है, एनर्जी मास इक्विवेलेंस दिखाया आइंस्टाइन ने कि भाई ऐसा कुछ नहीं है कि एनर्जी है या फिर मास है, these these are not different conservation principle.
हम्म। अच्छा ये बच्चे बड़ा बड़ा मेरे को भी डाउट है, ऐसा नहीं है क्योंकि फिजिक्स के लिहाज से तो हमारा भी डब्बा गोली है।
हाँ।
अ, ये क्वेश्चन है कि ये जो E is equal to M C square जिसका हम इतना हवाला देते रहते हैं और हमको लगता है कि मतलब कि व्यक्ति के मरने से लेकर के कि जी डब्बे में वो E is equal energy निकल गई <laughs> वहाँ से लेकर के और कोई भी चीज़ एक्सप्लेन करनी हो तो हम is equal to M C square जो है चिपका देते हैं।
हम्म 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 हम्म। एक भाई
और जबकि जबकि ये आइडिया इतना ज़्यादा फोर्थ फोर्थ कमिंग था, इत-, अपने, अपने समय से इतना ज़्यादा आगे था कि लोग इस पे नोबेल प्राइज़ तक नहीं दे पाए।
बिल्कुल चिपका देते हैं।
नोबेल प्राइज़ भी जो है वो जो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे है, आइंस्टीन भाई साहब का, इस पे नहीं है।
हाँ हाँ किसी और पे मिला था, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में मिला था। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो क्या नाम है, इसके कुछ एग्जाम्पल्स बताओ यार कि ये कहाँ इस्तेमाल होता है आजकल में, जितनी आसानी के साथ इसे हम हर जगह भेड़ चाल की तरह घुसेड़ देते हैं, ये है कहाँ पर?
देखो जो जो सबसे तगड़ा एग्जाम्पल है, जो सबसे तगड़ा एग्जाम्पल वर्ल्ड ने देखा था, वो देखा था हिरोशिमा और नागासाकी ने।
हम्म, हम्म। ओ।
एटम बॉम्ब हिरोशिमा मतलब जो एटम बॉम्ब है बेसिकली उसको क्या बोलते हैं हम?
ठीक है ठीक है।
जब हम बोल रहे हैं equal to M C square यानी अगर हम मोटा मोटा समझे, यानी एनर्जी को हम एज अ इक्विवेलेंट मास देख सकते हैं, और अगर कोई मास है, यानी अगर हम भी है, यानी हमारे अंदर उतनी एनर्जी है।
हम्म।
Now it is a different context different matter कि आप वो एनर्जी कैसे हार्नेस करो।
हम्म।
ठीक है? ठीक है, वो अलग चीज़ है। लेकिन आइंस्टाइन ने बताया मोटा मोटा कि भाई अगर एनर्जी है तो यानी उसके इक्विवेलेंट कुछ मास आप ले सकते हो। अगर अब मास है उसके कॉरस्पॉन्डिंग कुछ एनर्जी ले सकते हो। ठीक है, ये हुई बात। अब होता क्या है न्यूक्लियर मटेरियल में, क्योंकि कई बार जो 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 हमारे ये क्योंकि न्यूक्लियर फोर्सेस दो तरह के होते हैं, एक होते हैं स्ट्रॉन्ग और एक होते हैं वीक, जिससे हमको रेडियो एक्टिविटी के दिखता है पूरा कि neutron ऐसे ही निकलते रहते हैं, कुछ कुछ पार्टिकल्स निकलते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो क्या करा, एक जो न्यूक्लियर बॉम्ब होता है उसमें एक ऐसा ही जो डीके करने वाला एटम होता है, उसमें से निकलते रहते हैं, उसको एनक्लोज करते हैं और वो बम्बार्ड करते रहते हैं, बम्बार्ड करते रहते हैं, बम्बार्ड करते रहते हैं, किसमें, न्यूक्लियस में किसी दूसरे एटम के। अब जैसे ही वो बम्बार्ड करके, क्योंकि जैसे मैंने बोला न्यूक्लियस इतना डेंस होता है, उसकी डेंसिटी इतनी ज्यादा होती है, और उस डेंसिटी में सोचो कि हमारे प्लस प्लस चार्ज जो एक दूसरे को सुहाते नहीं है, मतलब इतना रिपल्सिव होते हैं, वो तब भी बैठे हुए हैं, यानी इतनी एनर्जी दबा के बैठे हैं वो। तो उसका क्या होता है, वो जो एनर्जी निकलती है that is equivalent to the mass. जैसे बताया था ना, हमने पहले भी डिस्कस किया था कि अगर हम दो प्रोटॉन ले, दो neutron ले, उनका अगर मास ले और फिर उन दोनों का Helium बना के उस न्यूक्लियस का मास ले, तो उसका मास कम मिलता है as compare to individual atoms, individual particles.
Individual particles.
हाँ, तो वो मास हुआ कहाँ डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि कंजर्व तो रहना ही है, तो वो जाता है उस एनर्जी को उसको स्टेबल करने में कि भाई फोर्स लग रहा है ना, मतलब आप सोचो, वही बोल रहा हूँ ना मैं, प्रोटॉन प्रोटॉन बस जाते कि भागना एक दूसरे से, जैसी मौका मिलेगा निकल लेंगे। तो बहुत ज्यादा एनर्जी कॉस्ट है उसकी उन दोनों को कंबाइंड रखने में, उन प्रोटॉन्स को। तो जैसे आपने वो तोड़ा और खत्म।